दोस्तों, देश की राजधानी दिल्ली में पहले भी धर्म संसदें हुई हैं, कई धर्म संसदें हुई हैं, चाहे आप फिर राजधानी दिल्ली की बात कर लीजिए, राजधानी दिल्ली से सटे बॉर्डर्स की बात कर लीजिए, इससे पहले बहुत जगह धर्म संसदें हो चुकी है। सिर्फ दिल्ली में ही क्यों, दिल्ली में, दिल्ली के अलावा देश के कई राज्यों में धर्म संसदें हो चुकी है। पुलिस ने क्या एक्शन लिया? पुलिस के एक्शन के बाद भी जिन लोगों ने धर्म संसदें की वो लोग अभी भी किस तरीके से नफरत फैला रहे हैं, बात आप भली भांति जानते हैं दोस्तों, आपको बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन देखिए, हाल के दिनों में हुई धर्म संसद इस वक्त चर्चा का विषय बनी हुई है और ये जो धर्म संसद है, ये धर्म संसद देश की राजधानी दिल्ली में ही हुई दोस्तों। बेशक ये जो धर्म संसद हुई इसमें भी हिंदू धर्म के ठेकेदारों ने देश के मुसलमानों को मारने काटने का ऐलान किया। न सिर्फ मुस्लिम बल्कि ईसाइयों को भी मारने काटने का ऐलान हुआ। अब ये जो खबर है ये सुर्खियों में इसलिए भी है क्योंकि ये मामला अब सिर्फ और सिर्फ भारत तक सीमित नहीं रहा, बल्कि अब सीधा अरब देश पहुंच चुका है। जी हाँ, अरब जगत की मीडिया इस मामले पर क्या बोली दोस्तों, इस खबर में आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the nation. दोस्तों, भारत में धर्म के ठेकेदारों द्वारा बनाए गए माहौल का मुद्दा जो है फिर एक बार अरब पहुंच चुका है। पहले भी बहुत बार पहुंचा है और अरब देश से क्या प्रतिक्रियाएं सामने आई, हमारे देश की मोदी सरकार किस तरीके से उन प्रतिक्रियाओं के सामने आने के बाद जागी कुंभकर्ण की नींद से, ये बात शायद आप जानते होंगे। अब भारत के कई कोनों में धर्म संसद के नाम पर भड़काऊ और नफरती भाषण जो है, बयान जो है वो दिए गए। लेकिन जब ये भाषण देश की राजधानी में संसद के बेहद नजदीक पड़ने वाले जंतर मंतर पर धर्म संसद आयोजित करके दिया जाता है दोस्तों, तो सवाल उठने लाजमी हो जाते हैं। ऐसी धर्म संसदें देश में पहले भी हुई हैं, पहली बार तो हुई नहीं है। अब दोबारा इसी तरह की धर्म संसद से जुड़ी जो खबर है उसने प्रतिक्रियाओं का सैलाब लाकर खड़ा कर दिया है। अब अरब मीडिया जगत में कॉलमिस्ट और ऑथर है दोस्तों, यानी लेखक है अब्दुल्ला अलामदी, उन्होंने एक ट्वीट वीडियो जो है वो ट्वीट किया है। अपने ट्वीट में वो क्या लिखते हैं, इस वक्त आपके स्क्रीन पर उनका ट्वीट है। वो लिखते हैं कि Hindu cleric openly inciting hatred and calling for killing Muslims and Christians as well as without any fear of accountability, as if there is a green light to commit this overt crime. Minorities are in uh, existential danger in India as long as Hindu extremists lead the country. ये वीडियो जो है दोस्तों जो इन्होंने शेयर किया है, ये कहने के साथ कहीं ना कहीं कहना चाह रहे हैं कि भारत में इस तरीके की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही है, नफरती भाषण जो है उसका मुद्दा चरम पर पहुंच चुका है, बावजूद इसके हमारे देश की मोदी सरकार इस पर कोई एक्शन नहीं ले रही है। ये जो वीडियो है ये इसी धर्म संसद से जुड़ी है। इस वीडियो में वही धर्म के ठेकेदार दोस्तों कह रहे हैं कि वो मारने काटने की धमकी देते हैं, तुम ईसाई मुसलमानों को कब मारोगे, कब काटोगे। बिना देर किए दोस्तों आपको ये वीडियो दिखाना चाहेंगे जो इस वक्त सोशल मीडिया पर सुर्खियों, सुर्खियाँ बटोर रहा है। लगातार ये जो वीडियो है ये वायरल हो रहा है और ये वीडियो अब देश में ही सीमित नहीं रहकर विदेश में भी पहुँच चुका है दोस्तों। बिना देखे वीडियो आपको दिखा देते हैं, उसके बाद आपको बताएँगे कि ये जो मामला है ये अमेरिका कैसे पहुँच चुका है। वीडियो देखिए सबसे पहले आप।
अरे भाई तुम कब काटोगे मारोगे? जब तुम सब मर जाओगे कब मारोगे? अरे ईसाई मुसलमानों को कब मारोगे? अरे ईसाई मुसलमानों को कब मारोगे? इतनी सी चाकू है जो सब्जी काटते हो वो चाकू से कुछ नहीं होने वाला, हथियार रखो।
तो जैसा आपने देखा कि एक बुजुर्ग व्यक्ति जिन्हें आप धर्म का ठेकेदार कह सकते हैं, इनके खिलाफ कई मामले दर्ज हैं, ये भी खबर सामने आई है। किस तरीके से आ, बयान देते हुए नजर आ रहे हैं, साफ तौर पर देखा जा सकता है दोस्तों। हालाँकि वो खुद को संत महंत बाबा बताते हैं। हमारे देश में कई ऐसे लोग हैं जो इस तरीके का काम कर रहे हैं और वो खुद को बाबा बताते हैं, संत बताते हैं, परमात्मा बताते हैं। कई लोगों के अनुयायी हैं, कई लोग उनके अनुयायी हैं, उन लोगों को मानते हैं कि वो जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि ये जो धर्म संसद है, हमेशा की तरह ये भी ये कहकर आयोजित की गई थी कि हिंदू धर्म की रक्षा हमें करनी है, हमारे देश में मुसलमान जो है वो हावी हो रहे हैं हिंदुओं पर और उनको बचाने की कोशिश हमें पूरी तरीके से करनी है, बेशक उसके लिए हमारी जान ही क्यों ना चली जाए। अब यही शख्स मारने काटने की बात कहकर सामने खड़े लोगों को उकसाता है। इन तथाकथित ठेकेदारों का जो वीडियो है ये अरब पहुँच चुका है, लेकिन अगर आप ये समझ रहे हैं दोस्तों कि सिर्फ अरब पहुँचा है तो ये आपकी गलतफहमी है, ऐसा नहीं है। इसके अलावा ये जो मामला है अमेरिका भी पहुँच चुका है। इसीलिए मैंने शुरुआत में ही कहा कि ये जो मामला है ये भारत तक सीमित न रहकर दुनिया के कई देशों तक पहुँच चुका है। इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल ने ट्वीट किया है। क्या ट्वीट किया इस वक्त आपकी स्क्रीन पर उनका ट्वीट है। वो लिखते हैं कि जहाँ लिखा गया देखिए, देश की राजधानी में संसद के बेहद करीब जंतर मंतर पर धर्म संसद आयोजित करके मुस्लिमों और ईसाइयों को गोली मारने का आह्वान। मोदी के आठ साल के शासन में भारत यहां पहुँच गया है। संविधान को न मानने का खुला नारा और पुलिस प्रशासन मौन। अभी और कितना बर्बाद होगा भारत आरएसएस के हिंदुत्व से। तो समझ सकते हैं कि ये जो हमारे देश में कीड़ा लोगों के बीच पैदा किया जा रहा है, असल में वो उनके बीच है नहीं, उसको एक तरीके से टूल इसलिए दिया जा रहा है ताकि वो जो पूरा मुद्दा है वो इतना प्रबल बन जाए कि दो धर्मों के बीच जो खाई इन लोगों ने बनाई है वो खाई और ज्यादा गहरी होती जाए। और यही कारण है दोस्तों कि इस वक्त ये जो आरएसएस का आरएसएस का भूत सवार है उसकी वजह से धर्म संसदें आयोजित की जा रही है, खुलेआम नारेबाजी हो रही है, भड़काऊ बयानबाजी हो रही है और इस बयान पर, इस भाषण पर, नफरती भाषण पर, जहर उगलने पर, ऐसे नफरती लोगों पर किसी तरीके का कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। तो इस ट्वीट के बाद ये जाहिर होता है कि ये जो मामला है सिर्फ अरब नहीं बल्कि इसके अलावा अमेरिका भी पहुँच चुका है। ऐसे में फिलहाल ये जो सवाल उठ रहा है दोस्तों कि आखिर इस मामले पर भी सरकार की तरफ से तभी बयान आएगा क्या जब नुपुर शर्मा जैसा मामला तूल पकड़ लेगा।
आपको याद होगा, नुपुर शर्मा को भी आप भूले नहीं होंगे और उनसे जुड़े मामले को भी आप भूले नहीं होंगे, मैं पूरी उम्मीद करती हूँ। क्योंकि नुपुर शर्मा जो हैं दोस्तों, जिनको अभी इस वक्त यही धर्म के ठेकेदार हिंदू शेरनी बताते हैं, उन्होंने भी कुछ ना कुछ ऐसा ही ट्वीट किया था, डिबेट ट्वीट किया था, माफ कीजिएगा, उन्होंने बाकायदा बयान दिया था और ये जो बयान है ये उन्होंने एक टीवी डिबेट में दिया था, जिसके बाद मामले ने तूल पकड़ा और किस तरह से उस मामले की वजह से, उनके एक बयान की वजह से देश से लेकर देश के कई राज्यों में हिंसा भड़की। दोस्तों, दिल्ली में भी हिंसा भड़की, दूसरे राज्यों में भी हिंसा भड़की। इसके अलावा वो जो मामला है वो अरब पहुंचा था, अरब से प्रतिक्रियाएं आनी शुरू हुई और फिर जब प्रतिक्रियाएं आई तो हमारे देश की मोदी सरकार ने फ्रिंज एलिमेंट बताते हुए उनको बाहर कर दिया दोस्तों। और सिर्फ नुपुर शर्मा का ही मामला सामने नहीं आया था, नवीन जिंदल से लेकर दूसरे जितने भी नेता हैं वो सब के सब कंटिन्यूअसली उसी तरीके का बयान बार-बार देते हुए नजर आए। लेकिन बहुत से नेताओं को सिर्फ और सिर्फ निलंबित किया गया, उनको परमानेंटली निकाला नहीं गया दोस्तों। अब ये जो मामला है ये तूल पकड़ लेगा क्या, तभी हमारे देश की मोदी सरकार कुंभकर्ण की नींद से जागेगी क्या, ये सवाल उठ रहा है। क्योंकि इस बयान में तो देखिए साफ तौर पर एक तथाकथित बाबा ने धर्म का हवाला देकर भड़काऊ बयान दिया। सबसे ज्यादा हैरानी वाली बात यह है दोस्तों कि ये जो धर्म संसद है ये धीरेन्द्र शास्त्री के बचाव में और उनके समर्थन में बुलाई गई थी। धीरेन्द्र शास्त्री वही जो चमत्कार से आपके नाना चाचा भैया भाभी क्या कर रहे हैं, अभी क्या कर रहे हैं, अभी वो क्या कर रहे होंगे, आगे आने वाला भविष्य क्या है, वो चुटकियों में पता लगा लेते हैं। अब हमें नहीं मालूम कि वो अंतर्यामी है, क्योंकि वो तो बोलते हैं कि मैं अंतर्यामी नहीं हूं, लेकिन ढोंगी है इस बात की तो बिल्कुल साफ तौर पर इस बात की पुष्टि हो चुकी है, पहले ही हो चुकी है। और इसी बात को लेकर उनके ऊपर सवाल खड़े किए जा रहे थे। तो ये जो धर्म संसद है पूरी तरीके से उनके समर्थन में बुलाई गई थी। अब इस धर्म संसद में मंच से जहर उगलते हुए कहा गया कि तुम्हारे पास क्या है जो मारोगे, इतनी सी चाकू है, इस चाकू से कुछ नहीं होने वाला है, हथियार रखो, जो हिंदुओं का अपमान करेगा उसको तो मार ही देना चाहिए। चाकू से आपको याद आया होगा एक और बयान दोस्तों, ये तो चलिए हिंदू संगठन के लोगों का काम है जो वो कर रहे हैं, आ, इनका जन्म सिद्ध अधिकार है ये करना कि एक धर्म के विरोध में आप खड़े हो जाएं और पूरे देश में नफरत फैलाएं। लेकिन इसके अलावा चाकू हाथ में रखने की बात किसने कही थी, याद होगा आपको? साध्वी, जो असल में साध्वी नहीं है, प्रज्ञा सिंह ठाकुर, कर्नाटक में मंच से भाषण दिया था कि अपने हाथ में चाकू रखो, सब्जी काटने वाला चाकू रखो, चाकू की धार जितनी तेज होगी दुश्मनों के सर उतने तेजी से कटेंगे, ये बात उन्होंने कही थी। और उसके बाद भी अभी भी वो सांसद के तौर पर बीजेपी में विराजमान है बड़ी से बड़ी पोस्ट पर। तो बीजेपी का यही एक फॉर्मूला है कि साफ सीधे तौर पर जो नफरत फैलाएगा, आप देख सकते हैं कि उनका इस वक्त क्या हश्र हो रहा है या वो कौन से कौन से पद पर इस वक्त विराजमान है। अब इस भड़काऊ बयान के बाद तो देखिए गृहमंत्री अमित शाह जी की दिल्ली पुलिस अभी तक जांच में लग जानी चाहिए थी, मगर सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि पुलिस भी खामोश, दिल्ली में बैठे हुक्मरान भी खामोश, और गोदी मीडिया के पत्तलकार तो तभी बोलेंगे जब आका हाथ हिलाकर परमिशन देंगे। तो कुल मिलाकर क्या ये मान लेना चाहिए साहब कि ये सब के सब तभी बोलेंगे जब मामला दूसरे देशों तक भी पहुंचेगा? क्योंकि जब देशों की ओर से विरोध में भारत की मोदी सरकार से सवाल किया जाता है तो इन तथाकथित ठेकेदारों को सड़क छाप बता दिया जाता है। फिलहाल खामोशी है, पर ज्यादा वक्त तक ये खामोशी बरकरार रहेगी कि नहीं, इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। बहरहाल दोस्तों, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।